एक बार एक बच्चे ने अपने पापा से पुचा पापा मेरी लाइफ की क्या वेल्लियू है तब ही पापा ने कहा अगर तुम सच में अपनी जिन्दगी की कीमत समझना चाहते हो तो मैं तुम्हें एक पत्थर देता हूँ इस पत्थर को लेकर मार्केट में चले जाना और अगर को इसकी प्राइस पुचे तो कुछ मत कहे ना बस अपनी दो उंगली खड़ी कर देना वो लड़का मार्केट गया वो कुछ देर तो वहाँ एसे ही बेठा रहा लेकिन कुछ देर बाद ही एक बोड़ी ओरत उसके पास आई और उस पत्थर का प्राइस पुचने लग गया कि एक पत्थर की किमत 200 रुपे चुकि पत्थर जन्रली कहीं पर भी मिल जाते हैं लेकिन उसका प्राइस 200 रुपे वो तुरत अपने पापा के पास गया और बोला पापा मुझे मार्केट में एक बुड़ी ओरत मिली थी और इस पत्थर के 200 रुपे देने के लिए तय पापा ने कहा इस पार तुम इस पत्थर को म्यूजियम में लेकर जाना और अगर को इसका प्राइस पूचे तो कुश मत कहना बस अपनी दो उंगली खड़ी कर देना वो लड़का म्यूजियम में गया और वहाँ पर एक आदमी की नजर उसके हाथ में रखे पत्थर पर प लड़का फिर से चोप गया और जाकर अपने पापा से कहा पापा म्यूजियम में मुझे एक आदमी मिला था और इस पत्थर के 20 हचार उपे देने को तयार था तब उसके पापा ने कहा अब मैं तुम्हें आखरी जगह बेशने जा रहा हूं और अब तुम्हें जाना है कि और अगर वहां पर भी कोई प्राइस पूछे तो कुश मत कहिना बस अपनी दो उगलियां खड़ी करते ने वो लड़का चल्दी से किन्ती पत्थरों की दुकान पर गया और उसने देखा कि एक बुड़ा आदमी था जो काउंटर के पीछे ख़़ा था जैसे ही उस बुड इसे इसका कितना लोग है तुम इस पत्थर के लिए वो बच्चा तब भी चुप रहा और अपनी दो उगलियां खड़ी करती तब ही वो बुड़ा आदमी बोला कितने दो लाग रुपे ठीक है मैं इसके लिए तुम्हें दो लाग रुपे देने को तयार हूं प्लीज आपकी Life की Value इस बात पर Depend करती है कि आप अपने आपको कहा रखते हैं यह आपको Decide करना है कि आपको 200 रुपे का पथर बनना है या फिर 2 लाग रुपे का जिंदगी में कई सार एसे लोग होते हैं जो आपसे बहुत प्यार कड़ते हैं उनके लिए आप सब कुछ हैं और क झाल झाल